सूचना एवं जनसंपर्क विभाग, बरेली। जिला निर्वाचन अधिकारी ने लोकसभा क्षेत्र बरेली की विधानसभा मीरगंज क्षेत्र में स्थित चेक पोस्ट एवं एसएसटी नाका, क्रिटिकल वल्नरेबल बूथ, महिला प्रबंधित बूथ, मॉडल मतदान केंद्र का निरीक्षण कर दिए आवश्यक दिशा निर्देश। निर्वाचन से संबंधित अधिकारियों की बैठक कर आदर्श आचार संहिता का शत प्रतिशत अनुपालन कराने व चुनाव शांतिपूर्ण संपन्न कराए जाने के संबंध में दिए विस्तृत दिशा निर्देश। बरेली, 21 मार्च। जिला मजिस्ट्रेट जिला निर्वाचन अधिकारी रविंद्र कुमार ने आज वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक घुले सुशील चंद्रभान के साथ लोकसभा क्षेत्र बरेली की विधानसभा मीरगंज का भ्रमण किया। लोकसभा क्षेत्र बरेली की विधानसभा मीरगंज के कार्यालय खंड विकास अधिकारी फतेहगंज पश्चिमी में महिला कार्मिकों द्वारा प्रबंधित मतदान केंद्र का निरीक्षण किया गया और संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए कि महिला बूथ को बेहतर बनाया जाए और पिंक कलर से पुताई कराई जाए। उक्त के उपरांत कंपोजिट विद्यालय सोरहा में स्थापित बूथ संख्या 308, 309, 310, 311 क्रिटिकल वल्नरेबल मतदान केंद्र का निरीक्षण किया गया एवं स्थानीय लोगों से जानकारी ली गई कि गांव में कानून व्यवस्था से संबंधी कोई समस्या तो नहीं है, है और संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए गए कि होली तथा लोकसभा सामान्य निर्वाचन को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न कराया जाए। सभी लोग अपने मत का प्रयोग अवश्य करें। निरीक्षण के दौरान निर्देश दिए गए कि बीएलओ को क्षेत्र में भेजकर सत्यापन कराते हुए जो लोग अन्यत्र रहने लगे हैं, ऐसे लोगों के नाम वोटर लिस्ट से हटा दिए जाएं और ग्राम प्रधान गांव के लोगों को प्रेरित करें, जिससे लोग अधिक से अधिक मतदान करें और मतदान प्रतिशत बढ़े। निरीक्षण के दौरान बच्चों से स्मार्ट क्लास के बारे में जानकारी ली गई, जिस पर बच्चों ने बताया कि उन्हें स्मार्ट क्लास के द्वारा पढ़ाया जा रहा है। उक्त के उपरांत बीडीएम स्कूल लभारी मीरगंज में सीपीएमएफ ठहरने की व्यवस्थाओं का भी निरीक्षण किया गया, जहां पर सभी व्यवस्थाएं उचित पाई गई। उक्त के उपरांत लभारी चौक थाना मीरगंज में जनपद रामपुर की सीमा पर स्थापित चेक पोस्ट एवं एसएसटी नाका का निरीक्षण किया गया और निर्देश दिए गए कि गाड़ियों की चेकिंग के समय गाड़ी की डिग्गी खोलने व बंद करने तक की वीडियोग्राफी अवश्य कराई जाए और रजिस्टर में भी समस्त सूचनाएं भरी जाएं। उक्त के उपरांत राजेंद्र प्रसाद इंटर कॉलेज मीरगंज में मॉडल मतदान केंद्र बूथ संख्या 218 से 233 तक कुल शून्य छह बूथों का निरीक्षण किया गया और जहां पर हर बूथ पर बीएलओ का नाम, वार्ड संख्या लिखा ना पाकर नाराजगी व्यक्त की और संबंधित लेखपाल के खिलाफ कार्यवाही करने के निर्देश दिए गए तथा अतिशीघ्र बीएलओ का नाम व मोबाइल नंबर भाग संख्या व लोकसभा विधानसभा क्षेत्र आरओ एआरओ का नाम लिखवाए जाने के निर्देश दिए गए। राजेंद्र प्रसाद इंटर कॉलेज में चल रही मतदाता जागरूकता स्वीप की गतिविधियों के अंतर्गत छात्राओं द्वारा बनाई गई रंगोली का भी अवलोकन किया गया और छात्राओं को संदेश दिया गया कि आमजन को 7 मई को अधिक से अधिक वोट देने हेतु प्रेरित किया जाए। उक्त के उपरांत जिला मजिस्ट्रेट जिला निर्वाचन अधिकारी ने लोकसभा सामान्य निर्वाचन दो शून्य दो चार से संबंधित अधिकारियों के साथ तहसील मीरगंज स्थित सभागार में मुख्य सचिव महोदय की अध्यक्षता में आयोजित चुनाव आदर्श आचार संहिता के अनुपालन के संबंध में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में प्रतिभाग किया गया, जिसके क्रम में संबंधित अधिकारियों को आदर्श आचार संहिता के अनुपालन हेतु आवश्यक निर्देश दिए गए। उक्त के उपरांत तहसील स्तरीय अधिकारियों कर्मचारी के साथ बैठक की गई। बैठक में निर्देश दिए गए कि कहीं भी सरकारी प्राइवेट प्रॉपर्टी में उम्मीदवारों से संबंधित पोस्टर बैनर न लगे हों। जिला पूर्ति अधिकारी को निर्देश दिए गए कि राशन की दुकानों से सरकारी प्रचार प्रसार से संबंधित सभी पोस्टर बैनर हटवा दिए जाएं, समस्त बूथों पर पंखे, खिड़की व लाइट आदि की व्यवस्था को सुनिश्चित कर लिया जाए। विद्युत विभाग को निर्देश दिए कि जिन विद्यालयों का विद्युत बिल बकाया है उन स्कूलों में मतदान के एक दिन पूर्व व मतदान के दिन विद्युत सुचारू रहे और जिन मतदान केंद्रों पर हैंडपंप खराब है उन्हें रिबोर कराकर सही कराया जाए तथा जो रास्ता बूथ तक जाता है उस पर गड्ढे ना हो, यह सुनिश्चित करा लिया जाए। समस्त बीएलओ को निर्देश दिए गए कि अपने अपने बूथों को चेक कर लें, अगर किसी भी बूथ पर कोई समस्या हो तो संबंधित को अवगत कराया जाए। बैठक में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने निर्देश दिए गए कि किसी भी बूथ पर किसी तरह का बवाल नहीं होना चाहिए। पुलिस क्षेत्राधिकारी क्षेत्र की पूरी जानकारी रखें और मतदान केंद्र का समय समय पर भ्रमण करते रहें तथा जो भी फोर्स आए उनके रहने की उचित व्यवस्था की जाए। निर्वाचन के दिन जो भी व्यक्ति मतदान केंद्र पर परेशानी उत्पन्न करे तो उसके खिलाफ सख्त कार्यवाही की जाए। एनडीपीएस के अपराधियों को जेल में बंद करें और क्रिटिकल वल्नरेबल मतदान केंद्र की जानकारी अवश्य रखें। स्वीप कार्यक्रम के अंतर्गत जो गाना बनाया गया है उसे ग्रामीण क्षेत्रों में चलाया जाए, जिससे लोग मतदान करने के लिए प्रेरित हो सकें। निरीक्षण के समय अपर जिलाधिकारी प्रशासन दिनेश, उप जिलाधिकारी मीरगंज देश दीपक सिंह सहित अन्य संबंधित अधिकारीगण उपस्थित रहे।